तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों हम लोग इतिहास के महत्वपूर्ण क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे थे और बता दें कि इससे पहले दो वीडियो हम लोगों ने ऑलरेडी कवर कर चुका है। अगर वो वीडियो नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, वहाँ से देख लीजिएगा। और बता दें कि ये सभी एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और जैसे bpsc, ये S S C, B S S C, U P S C, U double P S C, ये सभी एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है। कोई भी गवर्नमेंट जॉब का आप तैयारी करते हैं, ये सभी के लिए बेटर एनफ है। और बता दें कि ये दोस्तों इतना क्वेश्चन अगर आप अंतिम समय में रिवीजन के तौर पे सरसरी निगाह से देख लेते हैं तो आपके क्वेश्चन जो है वह एग्ज़ाम में छूटने की कम संभावना रहती है। और हमेशा दोस्तों आप जब एग्ज़ाम के नज़दीक समय आता है तो आपको आ, सब सब्जेक्ट का, सब सिलेबस का आपको सम अप इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को आपको देख के जाना चाहिए। और हम लोगों ने इतिहास के दो वीडियो ऑलरेडी आप लोग को दे दिए हैं और आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, वहाँ से देख लीजिएगा। और बता दें कि ये हमारा तीसरा वीडियो है, तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। ये एक नंबर क्वेश्चन है कि अलाउद्दीन खिलजी ने दक्षिण विजय का कार्य किस मिशन को सौंपा था? तो मलिक कफूर को सौंपा था। ठीक है, तो आपको ये याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वह सुल्तान कौन सा था जिसने खलीफा की सत्ता स्वीकार करने से इनकार कर दिया? तो वो कौन और नहीं था, वो अलाउद्दीन खिलजी था। ये खलीफा के पद जो है वह स्वीकार करने से इनकार कर दिया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में दौलताबाद जहां मुहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली की राजधानी स्थानांतरित की थी तो वो औरंगाबाद के निकट स्थित था। कहाँ पे था? औरंगाबाद के निकट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मनियारों के राजकुमार किसे कहा जाता था? तो कोई और नहीं था, वो मोहम्मद बिन तुगलक को कहा जाता था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इब्न बतूता किसके शासनकाल में आया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में आया था। ये कई बार दोस्तों ये एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है, आप कोई भी एग्जाम का आप क्वेश्चन उठा के देखिए तो ये आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे। इब्न बतूता किसके शासनकाल में आया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में आया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली के सुल्तानों के दिए गए राजवंशों का क्रम से व्यवस्थित करना है। तो पहले गुलाम वंश, तब खिलजी वंश, तब तुगलक वंश, तब सैयद वंश, ये दोस्तों क्रम है। और दोस्तों बता दें कि जो है कूट वाले प्रश्न में आपको क्रम पूछने के लिए दिया जा सकता है या मिलान करने के लिए दिया जा सकता है कि क्रम से आप सजाइए, सबसे पहले कौन आया था, उसके बाद कौन आया था, तो उसके बाद कौन आया था। ठीक है, तो आपको याद रखना है, सबसे पहले गुलाम वंश आया था, तब खिलजी वंश, तब तुगलक वंश, तब सैयद वंश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, लोदी वंश के संस्थापक कौन है? तो बहलोल लोदी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली सल्तनत का अंतिम राजवंश कौन था? तो लोदी वंश था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सूफी परंपरा में पीर का अर्थ क्या होता है? तो सूफियों के गुरु। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सूफी आदेशों को किस नाम से जाना जाता था? तो निरंतरता। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, दोस्तों ये सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और बता दें कि ये इससे क्वेश्चन की आपको एग्जाम में नंबर की संख्या बढ़ जाएगी अगर एक सरसरी निगाह से एक बार दो बार वीडियो को देख लीजिएगा तब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भक्ति उपदेशो उपदेशक शंकर देव ने निम्नलिखित में से किस क्षेत्रीय भाषा का उपयोग करके उन्हें लोकप्रिय बनाया था? तो असमिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एनालेक्ट्स किसकी पवित्र पुस्तक है? तो कन्फ्यूशीवाद। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की? तो संगम राजवंश ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बहमनियों से गोवा का महत्वपूर्ण किला छीनने वाला विजयनगर का पहला शासक कौन था? तो हरि हरिहर द्वितीय था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कृष्णदेव राय किस वंश के शासक थे? तो ये विजयनगर के शासक थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तेलुगु कृत आश्रित माल्यद के लेखक कौन थे? तो कृष्णदेव राय थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अक्षित माल्यद किसका कार्य है? तो ये कृष्णदेव राय का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हम्पी के स्मारक के समूह का निर्माण किसने करवाया था? तो विजयनगर के शासकों के द्वारा करवाया गया था। तो वो कौन शासक थे आप कमेंट में जरूर बताइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मरमर के गो, गोल गुंबद का निर्माण किस शासक के द्वारा करवाया गया था? ये दोस्तों संगमरमर होगा। ठीक है, ठीक है, तो मोहम्मद बिन तुगलक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, गोल गुंबज कहाँ पे है? तो ये बीजापुर में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चित्तौड़ का कृति स्तंभ किसने बनवाया था? तो राणा कुंभा के द्वारा बनाया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बाबर ने किस वर्ष भारत पर आक्रमण किया था? तो 1526 में ये पानीपत का प्रथम युद्ध था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला मुगल सम्राट कौन था? तो बाबर था। मुगल सम्राट पहला तो बाबर था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पानीपत का पहली लड़ाई किन दो सेनाओं के बीच लड़ी गई थी? तो बाबर और लोदी साम्राज्य के बीच लड़ा गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वह लड़ाई जिसके परिणाम स्वरूप दिल्ली में मुगल साम्राज्य की नींव पड़ी थी, तो पानीपत की पहली लड़ाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में प्रथम तोपखाना का प्रयोग किसने किया था? तो बाबर ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बाबर की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो सभी जानते हैं आगरा में हुई थी, और कितने ईस्वी में हुई थी आपको कमेंट में बताइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, 1540 ईस्वी में कनौजी के युद्ध के बाद हुमायूं को भारत से बाहर निकाल दिया गया था। तो 1540 में कनौज के युद्ध होता है, ठीक है, उसके बाद युद्ध के बाद हुमायूं को बाहर निकाल दिया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कनौजी के युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? तो 1540 में लड़ा गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हुमायूं के मकबरे का वास्तुकार कौन सा था? तो मीरात मिर्जा गियास। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अकबर तेरह वर्ष की आयु में सम्राट बना। तो अकबर कितने वर्ष की आयु में सम्राट बना था? तो आपके एग्जाम में पूछ लिया जा सकता है कि अकबर कितने वर्ष की आयु में सम्राट बन गया था, तो तेरह वर्ष की आयु में वो सम्राट बन चुका था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पानीपत का दूसरी लड़ाई किन दो सेनाओं के बीच लड़ा गया था? तो अकबर और हेमू के बीच लड़ा गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, रामायण का फारसी में अनुवाद किसने किया था? तो बदायूनी ने किया था। उम्मीद करता हूँ कि ये सेशन आपको पसंद आए होंगे और बता दें कि ये भी वी आई क्वेश्चन है और एग्जाम से पहले एक बार या दो बार इसको सरसरी निगाह से ज़रूर देख के जाएं, एक बार दो बार वीडियो को ज़रूर देख के जाएं। और बता दें कि इससे क्वेश्चन आने की संभावना बहुत ज़्यादा है और ये रिवीजन के तौर पे आप लोग समझिए। और आप लोग तो सब क्वेश्चन को पढ़ लिए होंगे, जो भी एग्जाम का तैयारी करते होंगे आप क्वेश्चन को सॉल्व कर लिए होंगे। अगर एग्जाम के समय में एक बार दो बार ये वीडियो को देख लेते हैं तो आपके सब डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे और उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आए होंगे। Thank you, thank you so much, take care.